Hello friends, welcome to my channel Som tutorial. So let us start with the conduction and induction difference. So अभी तक हमने पिछली क्लासेस में जो पढ़ा है उसमें पढ़ा है कि इलेक्ट्रिसिटी क्या होती है, what is a charge and charge के क्लासिफिकेशन। साथ में हमने देखा था कि चार्जिंग की मेथड्स क्या होती है। मेथड के साथ साथ पढ़ा था, मेथड्स में पढ़ा था हमने कि conduction क्या होता है, induction क्या होता है, और एक एग्जांपल लिया था जिससे समझा था कि फ्रिक्शन से भी चार्जिंग होती है। ठीक है, और जो फ्रिक्शन से जो चार्जिंग होती है वो इंसुलेटर में होती है, वो जो कि टेम्परेरी रहती है, ना कि परमानेंट रहती है। अब डिफरेंस देखते हैं अपन, conduction और induction का डिफरेंस क्या है। ठीक है, सबसे बड़ा बेसिक डिफरेंस तो यही है कि एक चार्ज बॉडी को एक अनचार्ज बॉडी के पास में कांटेक्ट में लेके आते हैं। कांटेक्ट में लाने में क्या होगा कि जो चार्ज बॉडी है उसके इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाएँगे अनचार्ज बॉडी में। ठीक है, जब हम उनका कांटेक्ट से रिमूव करेंगे उन्हें, जब हम उनसे रिमूव करेंगे तो क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन है वो ट्रांसफ़र हो जाएँगे, तो चार्ज बॉडी में कुछ इलेक्ट्रॉन बचेंगे और अनचार्ज बॉडी में कुछ इलेक्ट्रॉन बचेंगे। यदि अपन समझते कि दोनों body equal shape and size में होती या इक्वल डायमेंशन में होती तो दोनों बॉडी का जो चार्ज है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता। यदि अनइक्वल है तो वो चार्ज हम बता नहीं सकते कि किसमें कितना चार्ज ट्रांसफ़र हुआ है। ठीक है, induction का डिफरेंस देखते हैं। सबसे मेजर डिफरेंस क्या है कि induction में क्या करते हैं कि एक अनचार्ज बॉडी रख लेते हैं और एक चार्ज बॉडी लेते हैं। चार्ज बॉडी को अनचार्ज बॉडी के पास में लेके आते हैं और उस पर कुछ डिस्टेंस मेंटेन करके रखते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो चार्ज बॉडी रहती है उसके चार्ज से अनचार्ज बॉडी में चार्ज इंड्यूस हो जाता है, और चार्ज इंड्यूस होने की वजह से क्या होता है कि जो अनचार्ज बॉडी है उसमें एक साइड में प्लस चार्ज इंड्यूस होगा, एक साइड में नेगेटिव चार्ज होगा इंड्यूस। और जिस साइड में अपन चार्ज बॉडी लेके आते हैं, जैसे हमें प्लस साइन चार्ज बॉडी लेके आए, तो उसकी वजह से क्या होगा कि अनचार्ज बॉडी में नेगेटिव साइन इंड्यूस होगा प्लस चार्ज की साइड में, और उसके अपोजिट ही पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। जब हम उसे रिमूव करेंगे चार्ज बॉडी को, कांटेक्ट हटा उससे दूर लेके जाएंगे चार्ज बॉडी से अनचार्ज बॉडी को, तो क्या होगा कि जो अनचार्ज बॉडी थी उसमें चार्ज इंड्यूस हो चुका है। अब अब उसे रिमूव करेंगे, चार्ज बॉडी को उससे दूर करेंगे, तो उससे क्या होगा कि जो अनचार्ज बॉडी वो भी चार्ज हो जाएगी। तो induction प्रोसेस से ऐसे चार्ज करते हैं। अब दूसरा डिफरेंस देखते हैं conduction प्रोसेस का, कि जैसे अपन कांटेक्ट में लेके आते हैं तो क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, तो उससे क्या होता है कि कोई बॉडी कुछ कोई बॉडी का वेट गेन हो जाता है, किसी का वेट लॉस हो जाता है। जैसे फिर induction में क्या होता है कि जो मास कांटेक्ट में तो आते ही नहीं कोई बॉडी, तो उसकी वजह से क्या होता है कि मास दोनों बॉडी का सेम रहता है। ठीक है, अब देखते हैं कि तीसरा डिफरेंस क्या है कि जब चार्ज बॉडी बॉडी को चार्ज करेंगे conduction से तो वहाँ पे induction रिक्वायर्ड नहीं है रिक्वायर्ड नहीं है। मतलब जब conduction से हम चार्ज करेंगे तो उसमें बॉडी बॉडी में induction रिक्वायर्ड नहीं होता है, और जब हम बॉडी को चार्ज करते हैं तो induction रिक्वायर्ड होता है, conduction रिक्वायर्ड होता है induction प्रोसेस में। ठीक है, ये और, और आपको ब्रीफ में समझना हो तो आप मेरा वीडियो रेफर कर सकते हैं, जो कि मैंने अगले एक वीडियो एक लेक्चर पहले डाला था, और मैं उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक भी दे देता हूँ। Thank you for watching, please like and comment and share my videos.